नमस्कार दोस्तों, UPVC Windows training series में आज हम आपको एक इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन दिखाएंगे। हमने क्या ऑब्जर्व किया है कि लोग ना, और हमारे यहाँ पे भी जो ट्रेनिंग करते हैं वो ढंग से वीडियो नहीं देख पा रहे हैं, हैं तो उससे कुछ कुछ गड़बड़ी कर दे रहे हैं वेल्डिंग में। जैसे हम बताएंगे आपको, इसकी जो वेल्डिंग हुई ना, ये दोनों पीसेज ना सेम, ये जो फ्लो लाइन आ रही है ना, ये सेम होनी चाहिए। इसका रीज़न होता है, टेक्निकल रीज़न। मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ दो कटे हुए पीस और जो गड़बड़ हुई है वो भी बताता हूँ। ये इसलिए शेयर कर रहे हैं जिससे आप लोग, और हम डिस्क्रिप्शन पार्ट में वो वेल्डिंग सीरीज़ का जो हमने प्लेट्स का डिस्क्रिप्शन दिया था ना, वो भी देंगे। आप ये देखिए, ये 3 ट्रैक का फ्रेम है, है ना, कटे हुए पीस पड़े हैं। इसमें देखिए एक तो ये होल है, एक ये होल है। तो ड्रेन होल के लिए यहाँ पे होता ड्रेन होल, जिसमें ये वाला आपका सिस्टम होता है जो पूरी विंडो का पानी बाहर निकालेगा। तो जब वेल्डिंग करते ना तो दोनों को सिमेट्रिकल रखा जाता, जिससे मतलब ये ड्रेन, ड्रेन होल वाला छेद इसके सामने आए, है ना। तो वैसे वैसे करके वेल्डिंग करते हैं इनकी। तो इसकी, इसकी इसके साथ वेल्ड होगी ऐसे करके, जहाँ पे वो सेम आएगा, है ना। तो अगर आप सही नहीं रख रहे हो तो ऊपर नीचे आते, मैं दिखाता हूँ आपको। आप इसको ऑब्जर्व कीजिए, है ना, ये नीचे दिखेगा आपको, ये थोड़ा ऊपर दिखेगा, देख रहे हैं, ये ऊपर है, ये नीचे है। तो ये दोनों मिलने चाहिए पार्ट। इसके लिए क्या होता है कि जो हमारी वेल्डिंग प्लेट होती है ना, डिस्क्रिप्शन में उसका वीडियो है, और हमने प्लेट के ऊपर मार्क भी किया हुआ है टॉप करके। तो टॉप करके जो मार्क किया है तो टॉप वाला पार्ट ही ऊपर आना चाहिए। ये देखिए टॉप लिखा है ना, तो ऐसे ही सारे टॉप वाले ही ऊपर की तरफ रखेंगे, वरना ये जो स्लॉट होते हैं ना, ये थोड़ा छोटा है, ये बड़ा है। ऐसे वेल्डिंग करने में थोड़ी सी गड़बड़ हुई, जबकि हमारे हेल्पर से गड़बड़ हो सकती है। तो आप लोग भी इस टाइप की गड़बड़ ना करें, क्योंकि उसमें क्या होता, आपको फिर विंडो का जोड़ खोल के, ये वाली विंडो का जोड़ खोल के दोबारा से सही वेल्ड करना होता। वरना कई जगह से हमको क्या प्रॉब्लम्स आई हैं, लोगों ने क्या कहा कि जो बारिश का पानी है उससे दीवार में लीकेज हो गई है। तो उसके रीजंस ये हो सकते हैं कि पूरी जो विंडो के अंदर आपके पानी का फ्लो है, जिसको आपके ड्रेन होल से निकलना था ना, वो नहीं निकल पाएगा। यहाँ से निकलना था ना, वो नहीं निकल पाएगा, ये नीचे को होगा। जो खड़ा किया हुआ है ना, ये हॉरिजॉन्टल पोजीशन में आएगा आपका ड्रेन का। तो ये अंदर से ही इसका सिस्टम रहता है पूरा, कि पूरा पानी यहाँ पे जाके नीचे इकट्ठा करके इस छेद से निकाले। तो वेल्डिंग में भी उसका ध्यान नहीं रखोगे तो एक तो वेल्डिंग में ये गड़बड़ आएगी कि ऊपर नीचे हो जाएगा, दूसरा आपकी लीकेज की भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखें। धन्यवाद दोस्तों।